हमारा सविधान यह सबसे वूच्छा है सविधान के आधार पर कानुन बनते हैं और कानुन के आधार पर देश चलता है संसद में बिना बहस के बिना चर्चा के कानुन बनाना लोक तंत्र के लिए बहुत बड़ा खत्रा होता है फिर वो लोक तंत्र नहीं रहता वो तो हुकम तंत्र बन जाता तानाशाई बन जाती है हमारे देश में 2011 में पुरा देश रस्ते पर उतर गया अंदोलन के लिए जनसंसत का दबाउ सरकार पर आने के बाद सरकार ने कानुन बना दिया लोक पाल लोक अिपतकानुन नेरेंद्र मोदी जी की सरकार आने से पहले चुनाव में अश्वाशन दिये थे कि हम सत्ता में आते हैं तो लोक पाल लोक आईक्त कानून का अमल करेंगे इसलिए लग रहा था कि अब लोकपाल लोकाइट कानुन का आमल होगा और देश के भ्रेटाचार को ब्रेक लगे दा लेकिन नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने लोकपाल लोकाइट कानुन का आमल ना करते हैं कानुन को कंजर करने वाले एक बिल लाया क्या कंजर हुआ सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले जो अधिकार है जितने अधिकारी है उनके पत्ने के नाम पर चल अचल संपत्ति है बच्चों के नाम पर चल अचल संपत्ति है 31 मार्ज को यह सभी ने संपत्ती जाहिर करना ऐसे कानोन में प्रावधान था नरेंदर मोधी जी सरकार ने यह बिल लाया भारा 44 में संशदन किया अधिकारण के पत्नी के नाम पर बच्चों के नाम पर जो संपत्ती का प्रावधान था उसको हटा दिया हटाने के कारण पत्नी बच्चे इनके नाम पर संपत्ती छुपाने का रस्ता खुला कर दिया जितने सांसत, MLA, मंत्री इनके संपत्ती डिकलेर करने का प्रावधान था वो हटा दिया विशेश तरपर यह जो बिल लाया 27 जुलाई 2016 को लोकसभा में रखा और एक दिन में बिना चर्चा के पास हो गया और 29 जुलाई को राक्टर पतिजी के बास भेजा और एक दिन में राक्टर पतिजी ने सायन किया लोकपाल लोकाइप्त को कंजोर करने वाला कानून तीन दिन में और भ्रटाचार को ब्रेक लगाने वाला कानून पांस साल हो गया कानून नहीं बनता है तो हमें लगता है कि ऐसे लोकसभा या विधानसभा में बिना चर्चा के इस प्रकार के कानून बनाना लोकतंतर लिए खत्रा है अमें तो ऐसा लगता है, ब्रिट्राचार मुक्त भारत को निर्मान करना, ऐसा बोलते है, लेकिन इससे क्या दिखाए देता है, खाने के दाथ अलग है और दिखाने के दाथ अलग है, इसलिए ताई किया हमने 30 मार्च 2018 दिल्ली में बड़ा अंदलन करना, आप आना है, ब्रिट्राचार मुक्त भारत निर्मान करना आना, तो आप आना है, धन्यवाद